अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे और खैरियत से होंगे। ये देखिए, आज मैं आपके लिए दाल जो होती है ना, उसकी सब्ज़ी लेकर आई हूँ। आप इस तरीके से दालों को मिलाकर सब्ज़ी बना के तैयार कर सकते हैं। जिसके लिए मैंने देखिए Urad Dal लिया एक कप एक कप chana daal लिया, उसको भिगो दिया था छह सात घंटे। फिर इस तरीके से हरी मिर्च और लहसुन डालकर हम पीस लेंगे मिक्सी में, बिना पानी डाले। ये देखिए, इस तरीके से हम पेस्ट बना लेंगे दालों का। अब इसको एक बर्तन में मैंने निकाल लिया है। अब इसके मसालों के लिए मैंने तीन टमाटर, तीन प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च लिया है। इसको हम एक साथ पीस लेंगे, इसका एक पेस्ट बना लेंगे। मैंने दो और एक आधी प्याज थी वो उसको लिया है, उसको हम बारीक बारीक काट लेंगे। अभी देखिए कुछ पीसे मसाले लूँगी मैं। एक कटोरी लिए मैंने, उसमें मैं सारे मसाले डाल दूँगी, जिसमें मैंने ये एक चम्मच नमक लिया। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक लीजिए। और ये आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर है, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर है, दो चम्मच धनिया पाउडर लूँगी और एक चम्मच हल्दी पाउडर और ये एक चम्मच है अमचूर पाउडर। ये सारे मसाले लिए। अब इसमें हम थोड़ा पानी डालकर और उसको रख देंगे मिक्स करके। दस मिनट के लिए हम ऐसे मसाले को छोड़ देंगे। अब ये देखिए जो मैंने दाल ली थी, इसमें मैं आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालकर इसको अच्छे से फेंट लूँगी। चार पाँच मिनट खूब अच्छे से इसे फेंट लेंगे। अब मैंने जो प्याज बारीक काट के रखी थी, उसको इसमें डाल दूँगी, इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये देखिए मैंने कढ़ाई ली है, अब इसमें मैंने चार टेबलस्पून तेल डाल दिया। तेल को खूब अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। गैस को मैंने तेजी आंच पे कर रखा है। अभी देखिए जो पकौड़ियाँ थी, मैंने हाथ को थोड़ा पानी से गीला करके इस तरीके से हम डालते रहेंगे। सारी कढ़ाई में इस तरीके से हम डाल देंगे सारी पकौड़ियों को। ये देखिए इस तरीके से सबको डाल देंगे। और मैं कढ़ाई को थोड़ा सा हिला दूँगी, जिससे जो तेल है अच्छे से हमारे पकौड़ियों में सब जगह फैल जाए। देखिए कढ़ाई को मैं अच्छे से हिला रही हूँ अच्छे से, जिससे ये तेल सारा हमारी पकौड़ियों में फैल जाएगा। अब मैं इसको ढक के रख दूँगी मीडियम आंच पर चार पाँच मिनट के लिए। अब ये देखिए चार पाँच मिनट हो गए थे, अब मैं ढक्कन हटाकर और इसमें लगभग आधा कप के करीब मैं पानी डाल दूँगी। ये देखिए पानी डालते ही हम तुरंत ढक्कन रख देंगे, जिससे ये भाप होगी, स्टीम लगेगी तो हमारा ये अच्छे से पक जाएगा। ये देखिए चार मिनट बाद फिर से मैंने ढक्कन हटा दिया है। देखिए इस तरीके से हो गया है, हमारा अच्छे से पक गया है। अब इसको मैं पलट दूँगी। मैंने इसको फ्राई नहीं किया, मैंने इसको स्टीम लगाया है। तो आप इस तरीके से करेंगे तो आपका ये अच्छे से पक जाएगा दाल। एक बार आप ज़रूर बना के देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी इसकी सब्ज़ी और बहुत टेस्टी लगती है खाने में। अब इसे अच्छे से ऊपर नीचे देखिए इस तरीके से करके फिर हम इसको ढक के रख देंगे दो मिनट के लिए फिर से। अब ये देखिए दो तीन मिनट बाद हमारे पकौड़ियाँ बनकर बिल्कुल तैयार हैं। देखिए इस तरीके से हो जाएँगी। अब मैं इसको मसाला बना के तैयार करूँगी। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ पकौड़ियाँ। आप चाहें तो ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगती है खाने में। बच्चों को देंगे तो बच्चे बहुत पसंद करेंगे।
ये देखिए अच्छे से ये पक गया है। इसको मैंने स्टीम करके बना लिया था भाप लगा के। तो इस तरीके से हम बना के रख लेंगे। अब इसका मसाला तैयार करेंगे, जिसके लिए मैंने एक बर्तन लिया था और उसमें चार टेबल स्पून तेल डाल दिया है अच्छे से और गर्म हो जाने देंगे। उसके बाद आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच मेथी जो होती है ना, मेथी दाना, वो डाल दिया है। जैसे तेल हमारा गर्म हो जाएगा, अब इसमें जो मैंने पीस के मसाला रखा था, प्याज, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट, वो डाल देंगे इसके अंदर और इसे अच्छे से भूनेंगे। गैस को अभी मैंने तेजी कर रखा है, अब इसको भूनेंगे। वैसे ये मसाला डाल देंगे पेस्ट इसका, तो हम गैस को मीडियम आंच पे कर देंगे। ये देखिए अब इसको दो मिनट तक भूनेंगे हम प्याज, अदरक, लहसुन पेस्ट को। उसके बाद फिर हम इसमें जो मैंने मसाला भिगो के रखा था पानी में, वो डाल दूंगी मैं इसके अंदर। याद रहे आपको, गैस मैंने धीमी कर रखी है, जिससे हमारे मसाले जो है ना जले नहीं, तो इसलिए अब धीमी आंच पर हम मसाले को ढक के रखेंगे चार पाँच मिनट तक। ये देखिए हमारे मसाले ने थोड़ा तेल छोड़ दिया है, पर अभी भी हमारा मसाला हुआ नहीं है। अभी इसे दो तीन मिनट और पकाएंगे ढककर। अभी देखिए इस तरीके से तेल छोड़ देगा, समझ लीजिए हमारा मसाला बिल्कुल तैयार है। लगभग सात आठ मिनट लगा है हमारा मसाला को अच्छे से भूनने में। जितना अच्छा मसाला आपका भून के तैयार होगा, उतनी अच्छी आपकी सब्जी बन के तैयार होगी। पानी डालने के बाद दो कप मैंने गैस को तेज कर दिया। अब ढक के रख देंगे जब तक इसमें उबाल आ जाए। देखिए उबाल आ गया है। अब इसमें पकौड़ियों को डाल देंगे और इसको तीन चार मिनट तक और मीडियम आंच पर पकाएंगे, जिससे ये गाढ़ा भी हो जाएगा। ये देखिए हो गई हमारी सब्जी। अब मैं इसको धनिया पत्ती डाल के ढक के रख दूंगी दस पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही। फिर देखिए इस तरीके से हमारी सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। आप जरूर बना के देखिएगा, बहुत टेस्टी लगती है खाने में। आप इस सब्जी को रोटी चावल के साथ खाएंगे तो आपको बहुत पसंद आएगी। आप जरूर बना के देखिएगा इस तरीके से और अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर कीजिएगा। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो नीचे लाइक का बटन है, लाइक जरूर कर दीजिएगा। एक बार आप जरूर ट्राई करके देखिएगा और आप मेरे चैनल को फॉलो जरूर कर लीजिएगा, जिससे और अच्छी आसान बनने वाली रेसिपी आपको देखने को मिलेगी मेरे चैनल पर। चलिए अब मुझे इजाज़त दीजिए, खुश रहें, आबाद रहें और हैप्पी रहें।